हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका अपने चैनल अनिकुबिं टिप्स में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बंडारे में बनने वाली आलू की सब्जी की रेसिपी जिसे हम बेना प्याज बेना लेसुन के बनाएंगे जो बहुत ही टेश्टी लगती है और साथ ही बताऊ करेंगे आलू किसी पटैटो मेंशर से या हाथ से भी मैश कर सकते हैं जादा पतला में नहीं करना आलू को आई मैश कर लिया है यहां लिया है मैने दो टमाटर तो मैं बताऊंगे अब आपको वह सिक्रेट टिप्स जिससे हमारी सब्जी बनेगी दो गुना टेश्टी टमा पहले न कमपमाटर को आगाएंगे तो सब एदा कटाएंगे जिसे टमाटर है जब जल जाएंगे तमाटर को अब शरीज आख मेरा फिन गय्रेंगे तरकमाटर होरặt फांचार के लिए हgesetzे हैं वहां बागए हम पाई प्लेम पर तमाटर को दे जे इसे थंडा करके चील लेंगे अगर आप मेरी इस रेड़ से सबजी बनाएंगे तो हमारी सबजी एकदम हल्वाई श्टाइल बनेगी टमाटर को हमने बोईल करके छील लिया है चाहे तो हम बिना बोईल किये ग्राइड करके भी डाल सकते हैं लेकिन इसते सबजी का टेस्ट आएगा दो गुना जादा टमाटर को हमने छील का ठंडा कर लिया है अब हम टमाटर को ग्राइड करेंगे तो फ्रेंद्साब सभी से रिकश्टों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइभ ने किया तो प्लीज स्थिक्टरीट कारें चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और जब सी जडाज ह्यासें शेयर करें तेल गरम एक कडाई में तेल गरम करेंगे, आप चाहे तु रिफैंड भी यूज़ कर सकते हैं, तेल हमारा अच्छे से गरम हो गया है, अब इसमें हम डालेंगे कुछ साभुत मसाले, ये मैंने लिये दो सुखी मिर्च, ये बढ़ी लाइची, थोड़ी सी दालचीनी, दो ल इसमें हम डालेंगे दो चितकी हींग, हींग से बहुती अच्छा टेस्ट आपता है इसमें, तो हींग इसमें आप जरूर दाले, अब इसमें हमने जो टमाटर का पेस्ट तेयार किया था वो डालेंगे, येकीन वान ये प्रेंट्स अगर आप इस रेसिपी से सबजी बनाएं दो, टिन हरी मिर्च डालेंगे, इसे हमने लंबाई में कट लिया है चमाटर को हम अच्छे से फ्रा करेंगे टमाटर के पेष्टब को नितितक प्राई कर लिया है पेष्ट कीermें थोटा का तयल बिचोड़ दिया है कि नारूत्य में पता लग लगा है अपने चमस भूझा और चमस घंड़ी, दालेंगे लिप्ट श्रुट बाइब से परबी लिगा डालेंगे लिदा, दीविया मिर्च आप चाहे तो इसमें कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, उससे बहुत अच्छा कना राता है लिदी में सभी मसालों को समातर के पेष्ड में मीक्स करेंगे थैने 10 जाइप शचार Aí आहिए पंठों में принимराद है अब इसमें हम पानी एड करेंगे गैस की फ्लेम को हाई पे करेंगे अब इसे हाई फ्लेम पर हम 3-4 मिनट के लिए उबनने देंगे सब्जी में हुबाल आ गया है अब इसे लो टु मीडियम फ्लेम पर हम 2-3 मिनट के लिए पकाएंगे सब्जी गैस की फ्लेम को हम लो करेंगे अब इसमें हम डालेंगे आदा चम्मच अमचूर पाउडर अच्छे से मिक्स करेंगे अब इसमें हम डालेंगे गर्म मसाला यह मैंने आदा चमच गर्म मसाला लिया है इसे भी हम इसमें मिक्स करेंगे अब इसमें हम डालेंगे कसूरी मेति को मैंने थोड़ा सा रोष्ट कर लिया है और रोष्ट कर लिया है रोष्ट कर लिया है रोष्ट करके इस रासूरी मेति का टेस्ट बहुत अच्छा आपता है ग्यास की प्लेम को मोफ करेंगे सब्जी बनकर तयार है आप इसमें हम धनिया डालेंगे दनिया डालेंगे मिक्स करेंगे यह देखिए हमारी गर्मा गरम बंडारे वाली आलू की सब्जी बनकर तयार है आप इसे हम सर्व करेंगे हुआ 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 है